इस वीडियो में पंचायती राज के बेसिक्स देखेंगे और सबसे पहले देखेंगे कि पंचायती राज सिस्टम का इवोल्यूशन इंडिया में कैसे हुआ। और जब हम बात करेंगे पंचायती राज सिस्टम की एवोल्यूशन की इंडिया में, तब बेसिकली यहाँ पे एक कमेटी के बारे में हमने हमको बात करनी पड़ेगी और वो है बलवंत राय मेहता कमेटी। तो बलवंत राय मेहता कमेटी कैसे बनी, उसने क्या क्या रिकमेंडेशंस दी और उन रिकमेंडेशंस पे क्या क्या हुआ, इन सब चीज़ों को समझेंगे। और उसके बाद जो अलग अलग कमिटीज बनी है आपकी पंचायती राज को लेके, उसके बारे में बात करेंगे। तो इसमें Ashok Mehta committee, GV K Rao committee, फिर L M Singhvi committee, Thungon committee, Gadgil committee. अब एक कंटेंट तो बहुत ज़्यादा है, तो मैं कोशिश करूंगा कि इस एक वीडियो में इसको ख़त्म कर दूं, बट हो सकता है ना ख़त्म हो पाए तो एक और वीडियो में इतने टॉपिक्स को मैं ख़त्म करूंगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। पंचायती राज का मतलब ही होता है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। ये रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मतलब गांव के इलाके में गांव के लोगों को अपना एडमिनिस्ट्रेशन चलाने की सहूलियत आपने दे दी तो रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट हो गया। और ये किसके थ्रू पॉसिबल है? ये पंचायती राज के थ्रू पॉसिबल है। ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी को पहुंचाओ। ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी कैसे पहुंचेगी? तो भैया आपने स्टेट लेजिस्लेचर्स के लिए और लोकसभा के लिए वोट डाल दिए, तो लोकसभा वाले दिल्ली में बैठ के राज कर रहे हैं और स्टेट लेजिस्लेचर वाले एक राज्य की कैपिटल में बैठ के राज कर रहे हैं। बट गांव का क्या? तो गांव में भी राज करने वालों, या फिर राज करना नहीं बोलना चाहिए, ये बोलना चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन चलाने वालों को भी चुनने की सहूलियत देनी चाहिए लोगों को। और यही चीज की गई किसके through? Seventy third constitution amendment act 1992 के थ्रू। उन्नीस सौ बानवे में हमारे संविधान में तिहत्तरवें संशोधन को जोड़ के हमारी सरकार ने लीगल बना दिया। किस चीज को लीगल बना दिया? मैंडेटरी बना दिया कि भैया ग्रास रूट लेवल पे आप अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनेंगे और वो रिप्रेजेंटेटिव्स आपके लिए काम करेंगे। और यहाँ पे हम लोग सबसे पहले देखते हैं एवोल्यूशन ऑफ पंचायती राज। क्योंकि हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ है और उन्नीस सौ बानवे में संविधान संशोधन आया, तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ बानवे तक क्या हो रहा है इसको भी देखना जरूरी है। ये कुछ बेसिक्स लिखे हैं एवोल्यूशन ऑफ पंचायती राज पे, तो आप चाहो तो इन बेसिक्स को देख सकते हो। देखिए पंचायती राज के एवोल्यूशन में सबसे पहले बात की जाए तो हम बात करेंगे बलवंत राय मेहता कमेटी को। बलवंत राय मेहता कमेटी एक तरफ और बाकी जितनी भी कमिटीज अपॉइंट की गई पंचायती राज पे वो दूसरी तरफ। सबसे पहले अगर आप बात करो तो बलवंत राय मेहता कमेटी, इसको कब अपॉइंट किया गया? 1957 में अपॉइंट किया गया। और इसको अपॉइंट करने की वजह क्या थी कि जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया था सरकार ने उन्नीस सौ बावन नाइनटीन फिफ्टी टू में, और जो नेशनल एक्सटेंशन सर्विस चलाई थी सरकार ने 1953 में, क्या ये सही तरीके से काम कर रही हैं, और अगर ये सही तरीके से काम नहीं कर रही हैं तो इनको कैसे सही तरीके से काम करवाया जा सकता है। और इन दोनों प्रोग्राम्स को मॉनिटर करने के लिए जो कमेटी बनाई गई उसके चेयरमैन थे बलवंत राय मेहता, इसलिए इसको बोला गया बलवंत राय जी मेहता कमेटी। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट को सबमिट किया नवंबर 1957 में और ये बोला कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन करना जरूरी है, स्कीम ऑफ डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन करना है, जिसको फाइनली बाद में पंचायती राज बोला गया। उस समय पे इसको डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन कहा गया। बलवंत राय मेहता की कमेटी की अगर आप बात करो तो इनकी रिकमेंडेशंस क्या थी? थ्री टायर पंचायती राज सिस्टम चलाइए, जहां पे ग्राम पंचायत होंगी आपकी गांव के लेवल पे, विलेज लेवल पे, पंचायत समिति होंगी ब्लॉक लेवल पे। आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है दोस्तों कि जो स्टेट का एडमिनिस्ट्रेशन होता है उसको छोटे-छोटे हिस्सों में बांटा जाता है। तो पूरे स्टेट्स को डिस्ट्रिक्ट में बांटा गया है। एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे ब्लॉक्स होते हैं। तो अगर आप किसी भी स्टेट के पीसीएस एग्जाम को देते हो तो एक पोस्ट निकलती है ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, कहीं कहीं पे इसके कुछ और नाम भी होते हैं। तो अभी आप आईएएस बनोगे तो आप बनोगे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। अगर आप पीसीएस के हाई लेवल का एग्जाम क्वालिफाई करते हो तो यूपी में उत्तर प्रदेश, आप यूपी में एसडीएम बनते हो या फिर राजस्थान में उसको आरएएस बोलते हैं, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज। तो जो भी ये स्टेट की एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज हैं तो आप बनोगे एसडीएम। तो एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एक कलेक्टर के अंदर कुछ तीन चार एसडीएम होते हैं, तो आप कलेक्टर को सीधे रिपोर्ट करोगे। डिपेंड करता है कितने एसडीएम है वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि कितनी बड़ी डिस्ट्रिक्ट है। किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में एक ही एसडीएम होता है, एक ही कलेक्टर होता है, तो एसडीएम के ऊपर काफी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ठीक है। तो या तो आप एसडीएम बनोगे या फिर उसके नीचे होता है बीडीओ, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। तो एक पंचायत करके एक सीरियल आया था अभी रिसेंटली, ठीक है, तो उस सीरियल में आपने देखा हो तो उसमें एक पर्सन को बीडीओ भी दिखाया गया था। तो आप ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर भी बन सकते हो, ओके। तो एक स्टेट में डिस्ट्रिक्ट्स होती हैं, एक डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे ब्लॉक्स होते हैं और एक ब्लॉक में बहुत सारे गांव होते हैं, ओके। तो भाई विलेज लेवल पे ग्राम पंचायत बनेगी, उसके बाद ब्लॉक लेवल पे पंचायत समिति बनेगी और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जिला परिषद बनेगा। ये किसने बोला? ये बलवंत राय मेहता जी ने बोला। उसके बाद बलवंत राय मेहता जी ने बोला कि जो ग्राम पंचायत बनेगी उसमें डायरेक्टली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होनी चाहिए, यानी कि ग्राम पंचायत के जो पंच बनेंगे उनको लोग डायरेक्ट वोट डाल के चुने, और पंचायत समिति और जिला परिषद में इनडायरेक्टली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होनी चाहिए। यहाँ पे लोग डायरेक्ट इलेक्शन ना डालें। इनडायरेक्ट इलेक्शन का क्या सिनेरियो है वो अलग-अलग सरकारें अपने हिसाब से डिसाइड करेंगी। फिर बोला गया कि ये जो ग्राम पंचायत है, पंचायत समिति है और जिला परिषद है, सारा का सारा लोकल लेवल का डेवलपमेंट काम इनको देना चाहिए। क्योंकि ये ग्राउंड लेवल पे काम करेंगी तो इनको पता होगा कि क्या प्रॉब्लम है, क्या सही है, क्या गलत है। स्टेट के सचिवालय में बैठे हुए आदमी को इतना नहीं मालूम पड़ पाता है। फिर बोला गया panchayat should be the executive body and zila parishad should be the advisory and supervisory body. Executive का काम क्या होता है दोस्तों? एग्जीक्यूटिव का काम होता है चीजों को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करना। तो पंचायत समिति ये जो एग्जीक्यूटिव, ये पंचायत समिति एग्जीक्यूटिव है, जिला परिषद सुपरविजरी और एडवाइजरी है। तो सबसे नीचे तो आ गया आपका ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत के ऊपर आया पंचायत समिति, जिला परिषद आया एडवाइजरी सुपरविजरी। कुल मिला के यहाँ पे ये बोला गया कि जो बीच के लेवल की जो पंचायत समिति है ये एग्जीक्यूटिव बॉडी की तरह काम करेगी, यानी कि ये चीजों को इंप्लीमेंट करने में ध्यान देगी। और जब ये पंचायत समिति चीजों को इंप्लीमेंट करने पे ध्यान देगी तो इसके जस्ट नीचे क्या आता है, पंचायत समिति, ये, ये इसके जस्ट नीचे आता है ग्राम पंचायत, ये ग्राम पंचायत के ऊपर प्रेशर डालेगी। और ऊपर से किसका प्रेशर आ रहा होगा, जिला परिषद का। तो जिला परिषद सिर्फ एडवाइजरी और सुपरविजरी बॉडी है, मतलब जिला परिषद किसको इंस्ट्रक्शन दे रही है, पंचायत समिति को। ऑन ग्राउंड चीजों को कैसे इंप्लीमेंट करना है तो वो पंचायत समिति डिसाइड करेगी, और समय समय पे इंस्ट्रक्शंस किसको देगी, ग्राम पंचायत को। तो ये ओवरऑल हायरार्की बनाई किसने, बलवंत राय मेहता जी की कमेटी ने। जिला परिषद का चेयरमैन किसको बनाना है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को बनाना है। सच में इन डेमोक्रेटिक बॉडीज को पावर देनी, मतलब आपने नाम के लिए इन बॉडीज को बना दिया वो नहीं चलेगा, आप सही में इनको पावर दो, और पावर कोई देना नहीं चाहता है, ये आप हम सब जानते हैं। आपके पास भी कोई पावर हो तो क्या आप उसको छोड़ना चाहोगे? मान लीजिए आप डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बन गए और आप लखनऊ के डीएम बना दिए गए। हमारी बॉलीवुड की मूवियों में डीएम 3-4 साल में बन जाते हैं, और वो भी लखनऊ जैसे डिस्ट्रिक्ट के, जहाँ पे बड़े-बड़े आईएएस ऑफिसर्स पूरे जिंदगी काट देते हैं as an IAS Lucknow cadre में, और वो कभी लखनऊ के डीएम नहीं बन पाते हैं। लेकिन इंडिया की मूवीज में राजकुमार राव जैसे हीरो 4 साल के अंदर लखनऊ के डीएम बन जाते हैं। चलिए खैर वो मूवी है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि there should be, sorry, adequate resources should be transfer to these bodies to enable them to discharge their functions and fulfil their responsibilities. तो भाई ये बॉडी अगर लोकल लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे काम कर रही है तो कहीं ना कहीं इनके पास रिसोर्सेज होना चाहिए। रिसोर्सेज मतलब है उनके पास पैसा होना चाहिए कि ये सही तरीके से काम कर सकें। और जिस जब जब जितनी जितनी अथॉरिटी को डिवॉल्व करने की जरूरत पड़े उतनी अथॉरिटी इनको प्रोवाइड कराई जानी चाहिए। ओके, अब आप इसको देखिए कि ये जो बलवंत राय मेहता जी की कमेटी की जो रिपोर्ट थी ना, उसको एक्सेप्ट कर लिया नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल ने जनवरी 1958 में। देखिए 1950s में दो बॉडी बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करती थी, एक थी प्लानिंग कमीशन और एक थी नेशनल डेवलपमेंटल काउंसिल। दोनों एग्जीक्यूटिव बॉडीज थी, दोनों कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज नहीं थी, दोनों के पास बहुत ताकत थी। नीति आयोग को खत्म कर दिया गया 2014 में। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की आज की डेट में कोई खास औकात बची नहीं है। ओके, तो भाई नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल ने जनवरी 1958 में बलवंत राय कमेटी की रिपोर्ट को मान लिया, लेकिन यहाँ पे नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल ने बोला कि कोई एक रिजिड पैटर्न बनाने की जरूरत नहीं है, अलग-अलग स्टेट्स को ये आज़ादी दी जानी चाहिए कि वो अपने हिसाब से अपने पैटर्न को डिसाइड कर सके। ब्रॉड फंडामेंटल सेम होना चाहिए, और ब्रॉड फंडामेंटल क्या है कि भैया लोकल लेवल पे हमको डेमोक्रेटिक गवर्नेंस देना है, तो वो तो होनी चाहिए, लेकिन वो लोकल लेवल पे डेमोक्रेटिक गवर्नेंस देने के लिए किस प्रकार की बॉडी बनानी है, किस प्रकार की हायरार्की सेट करनी है, ये उस लोकल गवर्नमेंट पे छोड़ दो, ये बोला गया। पहला स्टेट कौन बना जिसने इस पंचायती राज सिस्टम को वॉलंटरली अडॉप्ट किया? वो था राजस्थान।
राजस्थान में पंचायती राज सिस्टम की शुरुआत की हमारे नेहरू साहब ने कब? 2 अक्टूबर 1959 को नागौर नाम के डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान में, वहां पे पंचायती राज सिस्टम को स्टैब्लिश किया गया। राजस्थान के बाद पंचायती राज सिस्टम को कौन से स्टेट ने अडॉप्ट किया? आंध्र प्रदेश ने अडॉप्ट किया। आंध्र प्रदेश ने भी उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज सिस्टम को अडॉप्ट कर लिया। उसके बाद आप देखोगे मिड नाइनटीन सिक्सटीज में एक फैशन सा चला और बहुत सारे स्टेट्स ने पंचायती राज सिस्टम को बनाया, लेकिन पंचायती राज सिस्टम्स के ओवरऑल जो गवर्नेंस और हायरार्की स्ट्रक्चर था उनको काफी अलग रखा गया। तो समिति परिषद में कितने मेंबर होंगे, समिति परिषद होगी भी कि नहीं होगी, कितने समय के लिए होगी, उनको पैसा कैसे दिया जाएगा, ये सब बहुत अलग अलग था। तो राजस्थान में थ्री टायर सिस्टम बनाया गया, तमिलनाडु में टू टायर सिस्टम बनाया गया, वेस्ट बंगाल में चार टायर सिस्टम बनाया गया। तो ये सब बात बोली गई। फिर कहीं कहीं पे कुछ बॉडीज को पावर दी गई, कहीं कहीं पे कुछ बॉडीज को पावर दी गई। तो अगर आप राजस्थान और आंध्र प्रदेश की बात करो तो पंचायत समिति जो कि ब्लॉक लेवल पे काम करती थी उसको पावर दी गई, तो प्लानिंग करना, डेवलपमेंट का प्लान्स बनाना, ये सब पंचायत समिति का काम दिया गया। महाराष्ट्र और गुजरात में जिला परिषद को प्लानिंग और डेवलपमेंट की पावर दी गई। देखिए सबसे ज्यादा ताकत तो उसके पास होगी जो प्लानिंग और डेवलपमेंट करेगा, जो पॉलिसी बनाएगा। तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश में बोला गया कि ब्लॉक लेवल पर जो पंचायत समिति काम कर रही है वो पॉलिसी बनाएगी। महाराष्ट्र और गुजरात में बोला गया जिला परिषद पॉलिसी बनाएगी। फिर कुछ स्टेट्स ने अपनी न्याय पंचायत, जिसको जुडिशियल पंचायत बोलते हैं, वो स्टैब्लिश की। जुडिशियल पंचायत छोटे मोटे पेटी और क्रिमिनल केसेस सॉल्व करते हैं। 1960 से आप देखोगे दोस्तों कि अलग अलग जगहों पे पंचायती राज सिस्टम ऑपरेट हो रहे थे। तो कहीं ना कहीं पंचायती राज सिस्टम्स को मॉनिटर करने के लिए भी तो कमेटी चाहिए। अरे कमेटी तो भैया सबसे बड़ी चीज है। अगर किसी भी चीज पे कोई भी डाउट है या जनता को दिखाना है कि हम कुछ काम कर रहे हैं तो कमेटी बना दो। जैसे कि रिसेंटली फार्मर्स एजिटेशन कर रहे हैं पंजाब हरियाणा के फार्म बिल्स के अगेंस्ट में, तो सरकार ने क्या बोला, ठीक है हम आपकी डिमांड को सुनने के लिए कमेटी बना देंगे। अरे कमेटी तो बनी ही रहती है, सालों काम चलता रहता है। तो भाई कमेटी बनाने का तो वैसा भी कोई फायदा नहीं है। आपको मैं कमेटी बनाने का एक बड़ा जबरदस्त एग्जाम्पल देता हूं। कभी कभी आप गवर्नमेंट सर्वेंट बनोगे ना तो आपको एग्जाम्पल्स पता चलेंगे। 2016 में पे कमीशन लग गया, ठीक है, 10 साल के लिए। जब 2016 में पे कमीशन लगा तो एचआरए सुना होगा आपने, ठीक है, कि house rent allowance city city के हिसाब से तो बेसिक पे का 24%, 16%, 8% इस टाइप से करके आपको एचआरए मिलता है। तो हुआ ये कि 2016 की जनवरी के लगभग एचआरए आपका इंप्लीमेंट हो गया, मतलब सैलरी बढ़ गई लोगों की, तो एचआरए भी बढ़ा। तो गवर्नमेंट सर्वेंट्स की डिमांड थी कि जो टायर एक्स सिटीज हैं, जैसे दिल्ली मुंबई टाइप की जो सिटीज है, वहां पे एचआरए बेसिक का 30% होना चाहिए। सरकार ने बोला नहीं भाई 24% होना चाहिए। लोगों ने डिमांड की, सरकार ने कमेटी बैठा दी। अब जब सरकार ने कमेटी बैठा दी तो जब सरकार कमेटी बैठाएगी तो उस समय पे जो पुराना के कमीशन था उसके हिसाब से एचआरए दिया जाने लगेगा। समझ गए बात को? तो जो एचआरए 24% हो रहा था वो पहले वाले का जितना परसेंट था उतना ही रहा।
अब एक साल तक सरकार ने कमेटी बिठाए रखी और इस बात के ऊपर बहस की कि एच आर ए चौबीस परसेंट होना चाहिए, तीस परसेंट होना चाहिए, और एक साल बाद सरकार ने फिर बोल दिया कि नहीं चौबीस परसेंट ही ठीक है, तीस परसेंट सही नहीं है, और चौबीस परसेंट के हिसाब से देना शुरू किया। एक साल बीत गया है और कभी भी एच आर ए पिछली डेट से नहीं मिलता है, तो एक साल का गवर्नमेंट एम्प्लॉयज का एच आर ए गवर्नमेंट ने रख लिया। मैं आपको एक बस एग्जाम्पल दे रहा हूं कि गवर्नमेंट किस प्रकार से निगेटिव और पॉजिटिव तरीके से कमेटी सिस्टम का इस्तेमाल करती है। कहीं कहीं पे कमिटीज बहुत अच्छी राय भी देती हैं और कहीं कहीं पे कमिटीज सरकार बनाती इसलिए है ताकि वो लोगों के ध्यान को भटका सके असल चीजों से। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं एक एक करके। देखिए ये जो स्टडी टीम्स एंड कमेटी बनाई गई थी उन्नीस सौ साठ के बाद, ये तो आपकी laxmikanth की किताब में लिखी हुई है। जैसे उन्नीस सौ साठ में बनाई गई committee on the rationalisation of panchayat statistics, उन्नीस सौ बहत्तर में बनाई गई working group for formulation of fifth five year plan on community development projects, ये एन रामकृष्ण अय्या के अंदर बनी थी। ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट कमिटीज की बात की जाए तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे किसकी, Ashok Mehta committee. यहाँ पे तीन चार लिख रखी है, Ashok Mehta committee, G V K Rao committee, L M Singhvi committee, इनके साथ साथ कुछ और भी हैं जैसे कि थुंगन कमेटी है, गदगिल कमेटी है। इन दो एक्स्ट्रा कमिटीज को भी देखेंगे। सबसे पहले हम लोग किसकी बात करेंगे, अशोक रात, आ, ये आपको Ashok Mehta committee के बारे में। तो ये जो Ashok Mehta committee है इसको जनता पार्टी की गवर्नमेंट ने बनाया था दिसंबर उन्नीस सौ सतहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में। तो जन, दिसंबर नाइनटीन सेवेंटी में, सेवन में जनता गवर्नमेंट ने बनाया committee on Panchayati Raj institutions under the chairmanship of whom, Ashok Mehta ji. इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट को अगस्त उन्नीस सौ अठहत्तर में सबमिट किया। एक सौ बत्तीस रिकमेंडेशंस दी इस कमेटी ने। और इस कमेटी का क्या रोल था, देखिए सारी कमेटियों का काम था कि पंचायती राज सिस्टम क्या सही तरीके से काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो क्या उसमें रिफॉर्म किए जा सकते हैं। तो सबसे पहला रिफॉर्म तो ये बोला गया कि भाई ये जो थ्री टायर सिस्टम आपने पंचायती राज का चला रखा है इसको बंद करो और टू टायर सिस्टम चलाओ। ये थ्री टायर्स में कुछ ज्यादा ही टायर हो रही हो, जितनी ज्यादा टायर होंगी उतना ही कम एफिशिएंट तरीके से काम हो पाएगा। तो आप केवल टू टायर सिस्टम रखिए, एक बनाइए आप जिला परिषद एट डिस्ट्रिक्ट लेवल, एक बनाइए आप मंडल panchayat at group of villages, मतलब ब्लॉक लेवल को आप मंडल लेवल भी बोल सकते हो। तो मंडल पंचायत बना लीजिए जहां पे किसी एक विलेज को रिप्रेजेंटेशन नहीं दे रहे हैं, ग्रुप ऑफ विलेज को रिप्रेजेंटेशन दे रहे हो। तो ग्रुप ऑफ विलेज की जब पॉपुलेशन मिलकर पंद्रह से बीस हजार हो जाएगी तो आप एक मंडल पंचायत बना दो। यानी कि जब मोस्ट बेसिक यूनिट ग्राम पंचायत, उसको निकाल दिया Ashok Mehta जी ने। फिर यहां पे क्या बोला आपके Ashok Mehta साहब ने, district level as the first level of supervision after the state level. तो भैया की डिसेंट्रलाइजेशन की बात की जाए स्टेट लेवल के नीचे तो डिस्ट्रिक्ट पहला पॉइंट होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट पहला पॉइंट होना चाहिए तो मतलब जिला परिषद, और जिला परिषद के पास ज्यादा ताकत होगी क्योंकि उसके नीचे है मंडल पंचायत, और मंडल पंचायत चीजों को उतनी अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट कर नहीं पाएगी। देखिए ये मैं अपने व्यू पॉइंट बता रहा हूँ। देखिए मंडल पंचायत बिल्कुल ही ग्राउंड पे जाके काम नहीं कर रही है, मंडल पंचायत ग्रुप ऑफ विलेजेस को देख रही है, ग्राम पंचायत की बात ही अलग होती है, मंडल पंचायत ग्रुप ऑफ विलेज को देख रही है। तो आप ये कह सकते हो कि Ashok Mehta committee में बहुत बड़ी कमी थी, इन्होंने ग्राम पंचायत को एक्सक्लूड कर दिया।
फिर आप देखिए जिला परिषद को एग्जीक्यूटिव बॉडी बनाने की बात कर रहे हैं और responsible for planning at the district level. तो यहाँ पे unit of planning and development किसको बना रहे हैं Ashok Mehta साहब? तो जिला परिषद को बना रहे हैं। और फिर ये बोला है कि पंचायत इलेक्शंस में चाहे वो जिला लेवल पे हो रहे हो चाहे मंडल लेवल पे हो रहे हो, दोनों पे जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं सबको पार्टिसिपेट करना चाहिए इलेक्शंस में। यानी मंडल पंचायत के इलेक्शंस में भी और जिला परिषद के भी इलेक्शंस में सारे पॉलिटिकल पार्टी को अपने कैंडिडेट खड़े करने चाहिए। फिर ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं जिला परिषद और मंडल पंचायत, इनके पास टैक्सेशन पावर होनी चाहिए, कर लगाने की पावर होनी चाहिए ताकि अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज ये खुद जुटा सकें। उसके बाद यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, there should be regular social audit by a district level agency. तो भैया रेगुलर सोशल ऑडिट होने चाहिए and by a committee of legislator to check whether funds allocated for the vulnerable social and economic groups are actually spent on them. देखिए कुछ पैसा जिला परिषद को दिया जाएगा, जिला परिषद प्लानिंग करेगा, उस प्लानिंग के हिसाब से पैसा मंडल पंचायत के पास भेजेगा और मंडल पंचायत उसको नीचे लगाएगा। अभी मंडल पंचायत नीचे पैसा सही तरीके से लगा रहा है या नहीं लगा रहा है, इसके लिए कोई एक डिस्ट्रिक्ट लेवल एजेंसी अपॉइंट की जाएगी जो सोशल ऑडिट करेगी। ऑब्वियस सी बात है, इस डिस्ट्रिक्ट लेवल एजेंसी को अपॉइंट करने की ताकत राज्य की सरकार के पास ही होगी। तो एक कमेटी और लेजिस्लेटर बनाई जा सकती है, यानी उस स्टेट की जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है या काउंसिल है जहां जहां पे भी है, उसके कुछ लोग मेंबर्स मिलकर बातचीत कर सकते हैं कि जो पैसा हमने भेजा है सही तरीके से इस्तेमाल हो रहा है या नहीं हो रहा है। फिर भैया अगर पंचायती राज इंस्टीट्यूशन बने तो उनकी ताकत को जबरदस्ती कम मत करिए या फिर उनको जबरदस्ती डिसॉल्व मत करिए। तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन कभी कभी होता है ना कि लोकल लेवल पे जो आदमी काम कर रहा है वो राज्य की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में बैठे हुए एमएलए की बात नहीं मान रहा है, तो हो सकता है एमएलए नाराज हो जाए। तो अभी एमएलए नाराज हो गया तो एक्शन ले सकता है। तो उस केस में पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के साथ कोई टसल हो जाए या executive council of ministers head by chief minister के साथ कुछ टसल हो जाए तो उसको सस्पेंड नहीं करना चाहिए। बट मान लीजिए आपको सस्पेंड करना पड़ गया, सुपरसेशन करना पड़ गया आपको किसका, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का, तो सुपरसेशन करने के छह महीने के अंदर अंदर एक नया पंचायती राज इंस्टीट्यूशन बनना चाहिए इलेक्शन के बाद। फिर भैया जो डेवलपमेंट पंचायत है, न्याय पंचायत है, वो अलग होनी चाहिए। यानी ये जो मंडल पंचायत है उसको आप डेवलपमेंट पंचायत की तरह काम करो, न्याय पंचायत अलग होनी चाहिए। यानी जो लोग चीजों को ग्राउंड लेवल पे कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, वो पंचायत अलग, और जो जुडिशियल डिसीजंस दे रही है न्याय पंचायत वो अलग। ठीक है, न्याय पंचायत को हेड कौन करेगा, तो एक क्वालिफाइड जज हेड करेगा। न्याय पंचायत को ओवरसी कौन करेगा, तो राज्य की हाई कोर्ट ओवरसी करेगी। ओके, फिर वो स्टेट का इलेक्शन कमिश्नर और chief electoral officer of the state ये मिलकर पंचायती राज इलेक्शंस को कंडक्ट करवाएंगे। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर क्या होता है ये मैं आगे बताऊंगा आपको। फिर भाई Development function should be transferred to the Zila Parishad and development staff should work under its control and supervision. देखिए, पहले मैंने आपको बताया था कि जो Ashok Mehta Committee है उसने डिस्ट्रिक्ट को बहुत इंपॉर्टेंस दी है for policy making and for programme implementation. इसीलिए डेवलपमेंट के लेवल के सारे जो भी पॉलिसी डिसीजन हैं, ग्राउंड लेवल पे कुछ एक्शन लेना है, वो सब जिला परिषद को दे दिया गया और जितना भी डेवलपमेंट स्टाफ है वो जिला परिषद के अंदर काम करेगा। ओके, फिर the voluntary agency should play an important role in mobilising the support of the people for the Panchayati Raj. भैया कहीं ना कहीं लोगों के दिल में पंचायती राज के लिए इज्जत होना चाहिए, तभी तो पंचायती राज का मतलब नहीं तो कोई मतलब ही नहीं है। तो ये भी जरूरी है कि लोगों के दिल में पंचायती राज के लिए इज्जत जुटाई जाए। एक पंचायती राज का मिनिस्टर अपॉइंट किया जाए स्टेट के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में, जो कि देखेगा कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। एस सी एस टी के लिए सीटें रिजर्व की जाएं पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में उनकी पॉपुलेशन के हिसाब से, और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन दिया जाए। मतलब कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन सिर्फ एक वॉलंटरी बॉडी ना रह जाए, कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रॉपर संशोधन करके एक आर्टिकल जोड़ा जाए जिसमें यह लिखा हो कि हाँ भाई पंचायती राज बनाने, पंचायती राज बॉडीज बनानी जरूरी है। जिस तरीके से यूपीएससी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उस तरीके की बॉडी पंचायती राज को बनाई जाए। ये Ashok Mehta Committee अगस्त 1978 में आई थी, तो उस समय पे पंचायती राज नहीं बने थे, 1992 में कॉन्स्टिट्यूशनलाइज हुआ पंचायती राज। लेकिन चूंकि जनता पार्टी की गवर्नमेंट ने Ashok Mehta Committee बनाई थी और जनता पार्टी की गवर्नमेंट गिर गई, तो सेंट्रल लेवल पे अशोक मेहता की जो कमेटी की रिकमेंडेशंस थी वो इंप्लीमेंट नहीं हो पाई। लेकिन वेस्ट बंगाल, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, इन तीन स्टेट्स ने कुछ स्टेप्स लिए पंचायती राज को अपने स्टेट में आगे बढ़ाने के लिए। तो ये था Ashok Mehta Committee दोस्तों। यहाँ पे Ashok Mehta Committee ही मैं आपके साथ डिस्कस कर पाऊंगा। अगली वीडियो में जीवी के राव कमेटी के बारे में बताऊंगा, एल एम सिंघवी कमेटी के बारे में बताऊंगा, थुंगन कमेटी के बारे में बताऊंगा और गाडगिल कमेटी के बारे में बताऊंगा। Thank you for watching friends, have a great day, good bye.